Hey so hello and welcome back everyone to this another beautiful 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 सा वीडियो। बहुत बहुत सॉरी आप लोग को बहुत इंतज़ार करना पड़ा इस वीडियो के लिए। ये PART-B इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है for SBEC। Part A का नहीं आएगा, मैं फिर से बता दूं, पार्ट ए का नहीं आने वाला। पार्ट ए जो है ना, मैं एक चीज़ आपको बता देता, समझा देता हूँ। देखो, प्रोफेशनल एग्जामिनेशन दे रहा हूँ ना, दिमाग लगा कर एग्जामिनेशन दो, ऐसा नहीं कि मतलब गधे की तरह पढ़ते रहो सब कुछ। पार्ट ए जो है ना SBEC का, पार्ट ए, पार्ट ए जो है SBEC का, इसमें 50 टू 60% पूरा पूरा कंपनी लॉ है, सी एल, ठीक है, पूरा पूरा कंपनी लॉ है इसका। एग्जामिनेशन में सबसे लास्ट में आपको आना है पार्ट ए लिखने के लिए। पार्ट ए से शुरू मत करना, बहुत ज़्यादा मिस्टेक कर लोगे आप लोग। सबसे पहले शुरू करना है पार्ट सी से, फिर PART-B में, फिर पार्ट ए में आना है, इस बात का ध्यान रखना। और जो बच्चे बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट है वो पार्ट ए में आ जाना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगर आप कॉन्फिडेंट हो तो आप टेंशन मत लो, मार्क्स आपका नहीं कटेगा अगर आपने पास part C, PART-B and part E इस प्रकार से आपने लिखा है तो। समझ में आ चुका है? ओके, अब सुन एक बात अच्छे से सुनना है भाई मेरे, सुन। पार्ट ए कंपनी लॉ है। पार्ट ए अगर 50 से 60% कंपनी लॉ है, स्टार्टअप वगैरह को छोड़ के, अगर स्टार्टअप वगैरह जो है उसको आपको कर लेना है अच्छे से, पूरा चैप्टर कर लेना है। बाकी जो है वो अगर आप कंपनी लॉ में कर रहे हो ना तब भी हो जाएगा, क्योंकि कंपनी लॉ का एग्जामिनेशन आपको देना होगा। उसके बाद SBEC का कंपनी लॉ कर लोगे तो मज़ा ही आ जाएगा। उसके बाद SBEC में बहुत सारे चैप्टर्स आपको नहीं पढ़ने से भी चलेगा पार्ट ए में, क्योंकि वो कंपनी लॉ का सेम ही चीज़ है, जैसे कि आपका M O A, A O A कह लो, फिर टाइप्स ऑफ बिजनेस कह लो, ये सारा चीज़, ठीक है, तो वो पार्ट ए में हो जाता है। पार्ट ए में आ, आपको थोड़ा बहुत कर लेना है अच्छे से। PART-B में सुनो अच्छे से, इस बार थोड़ा अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हो सकते हैं PART-B में से। मैं फिर से बता दूं, थोड़ा अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन सेट कर सकता है icsi, क्योंकि देखो लगभग बो, बोला जाए तो लगभग और दो अटेम्प्ट बचे हैं ओल्ड सिलेबस के, तो icsi का दिमाग अगर ख़राब हो जाए तो जहाँ से पूछना नहीं चाहिए वहाँ से भी पूछ सकता है, ठीक है। तो इस बार इस अटेम्प्ट अगर icsi ने सही से क्वेश्चन किया तो नेक्स्ट दोनों अटेम्प्ट भी सही से क्वेश्चन आएगा। इस बार अगर icsi ने, क्योंकि इस बार न्यू सिलेबस का अनाउंसमेंट हुआ है, इस बार icsi ने अगर सोचा कि नहीं यार मेरे को फेल करवाना है स्टूडेंट्स को, तो वो फेल करवा देगा। वो मतलब तिरछा क्वेश्चन पूछेगा, मतलब यहाँ वहाँ से जो मतलब कोई सेंस नहीं बनता उस प्रकार का क्वेश्चन पूछ लेगा और आप नहीं लिख पाओगे, ऐसा पॉसिबिलिटी हो सकता है। लेकिन अगर आपने पूरा मॉड्यूल अच्छे से पढ़ा है तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। According to the past question papers, past year question paper के हिसाब से and also at the same time इस बार का प्रोबेबिलिटी के हिसाब से जो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट बनते हैं वो मैंने पूरा ड्राफ्ट कर रखा है। ये क्वेश्चंस बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है आपके इस बार के एग्जामिनेशन फ्रॉम PART-B। तो ये क्वेश्चंस आपको ध्यान रखना कि ये मिस ना हो जाए। अगर आप पूछ मुझको पूछ रहे हो सर सिर्फ यही करके चले जाए तो पास हो जाएंगे, नहीं, फेल हो जाओगे। तो इस बात का ध्यान रखना है। सिर्फ जो भी आपका प्रिपरेशन है उस प्रिपरेशन को रखना है अच्छे से, and make sure that this questions are those questions which you should not skip at any cost. इस बात का ध्यान रहे। ये सारा पेपर जो है ना, ये मैं आपको अवेलेबल करवा दूंगा हमारे टेलीग्राम चैनल पे। अगर टेलीग्राम आपने ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन ज़रूर कर ले फटाफट, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। एंड अगर आपने चैनल को Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe कर दे एंड लाइक कर दे। एंड मैं और जितना हो सके मदद फॉर दी अदर सब्जेक्ट्स मैं करने की कोशिश करूँगा। मॉड्यूल टू के लिए बहुत सारे बच्चे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, मैं कोशिश कर रहा हूँ, अगर हो सके तो मैं डेफिनेटली लाऊंगा, ठीक है। It's tough, it's not that easy, मैं प्रॉमिस नहीं कर रहा, लेकिन फिर भी I try my best. अगर हो पाए तो मैं डेफिनेटली लाऊंगा, क्योंकि बहुत टाइट शेड्यूल चल रहा है, न्यू सिलेबस भी स्टार्ट हो चुका है एंड हम हम लोग ने क्लासेस भी स्टार्ट कर रखा है, तो इसलिए थोड़ा बहुत टाइम शेड्यूल का भी बात है, but I am trying my best for all this, ठीक है। चलो uh, पढ़ाई करो अच्छे से। Thank you so much, so so much everyone. Happy learning guys, bye bye and take care of yourself, all the best.